कूल्हे की दबी हुई नस या जॉइंट, हिप जॉइंट की दबी हुई नस को खोलने का हमारे पास तीन तरीका है जो आप घर में कर सकते हैं। पहला तरीका, आपने अपने एक पैर को नीचे किया, दूसरे पैर को उठाकर इसने के ऊपर रखा और धीरे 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 आपने इसको दबाव डालना शुरू किया। दोनों पैरों से बारी बारी ये काम करना होगा। दूसरा एक्सरसाइज हमारे पास ये है कि हमने अपने पैर को एक खड़ा किया, दूसरे पैर को अब आगे की तरफ लगाया, अपने हाथों से इस घुटने के पीछे ले जाके हमने इस तरह से खिंचाव किया, यहाँ से भी आपके हिप जॉइंट्स में खिंचाव आएगा। ये दो एक्सरसाइज आपके हो गए। तीसरी एक्सरसाइज बारी बारी से इसे भी दोनों पैर से, तीसरी एक्सरसाइज जो बटरफ्लाई की होती है, जो हम बैठ कर करते हैं, इस केस में सो कर करना है। आपने दोनों पैरों को ज्वाइन कर लिया और इसको पेल्विक एरिया में बिल्कुल लगा दिया। अब आपको इसको धीरे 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 नीचे की तरफ करना है। ये तीन एक्सरसाइज करेंगे आप कूल्हे की दबी नस, हिप जॉइंट की नस से बिल्कुल प्रॉब्लम से छुटकारा पा जाएंगे।